Welcome to my channel success stories. आज हम बात करने वाले हैं एक 4th standard school drop out लड़के के बारे में, जो कि आज इंडिया का सबसे बड़ा बिजनेसमैन बन चुका है। ये फेमस तो है, लेकिन आप सब इनके बारे में जानते नहीं होंगे। तो भाई आप सबने ये ऐड टीवी पे बहुत बार देखा ही होगा।
जो भी पके
ऐसा पके जहाँ भी जो हो खींचा चला आए।
MDH मसाले।
किचन किंग हो या गरम मसाला, पाव भाजी या चंकी चाट मसाला,
असली मसाले सच सच MDH MDH।
तो आगे बढ़ने से पहले मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करना मत भूलिए। तो भाई आज हम बात करने वाले हैं महाशय dharampal gulati जी के बारे में, जो कि महाशय आदि हट्टी यानी MDH masala कंपनी के ओनर है। अगर ये ना होते तो हम सबके घर में मसाले ना होते भाई लोग, क्योंकि MDH इंडिया में सबसे पुरानी और पहली स्पाइसेस बनाने वाली कंपनी है। महाशय धरमपाल जी का जन्म 27 मार्च 1923 सियालकोट पाकिस्तान में हुआ। इनके पिता का नाम महाशय चुन्नीलाल गुलाटी और माता का नाम चनन देवी था। ये एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे। महाशय धरमपाल जी सिर्फ 4th स्टैंडर्ड तक पढ़े हैं। इनको पढ़ाई में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था, इसलिए इन्होंने अपनी स्कूलिंग छोड़ दी और कारपेंट्री में लग गए। लेकिन इसमें सक्सेस नहीं मिलने के कारण ये अपने पिता के साथ अपनी स्पाइसेस की दुकान पर ही काम करना चालू कर दिए। लेकिन एक टाइम ऐसा भी आया जब ये पार्टीशन के टाइम इंडिया में माइग्रेट होके दिल्ली आ गए। इनके पास सिर्फ 1500 रुपये थे। सोचिए भाई लोग, सिर्फ 1500। उसमें से इन्होंने 650 रुपये का टांगा खरीदा और अपने पैसेंजर्स को कनॉट प्लेस से करोल बाग तक ले जाते थे। लेकिन इससे इनका गुजारा नहीं हो पाता था और एक छोटी से बस्ती में रहने लगे, क्योंकि इनके 6 बहनें थी तो घर में कमाने वाले सिर्फ ये एक ही थे। और इस टाइम पे इनको बहुत ही गरीबी हालात से गुजरना पड़ा। और 1948 में धरमपाल जी ने अपना टांगा बेच के करोल बाग में एक छोटी सी दुकान खरीद ली और अपने फैमिली का पुराना मसालों का बिजनेस चालू कर दिया। और बहुत ही मेहनत करने के बाद 1953 में दिल्ली के चांदनी चौक में इन्होंने अपनी और एक दुकान चालू कर दी। और जैसे जैसे कस्टमर्स का रिस्पांस अच्छा आने लगा तो धरमपाल जी ने 1959 में दिल्ली के कीर्ति नगर में इन्होंने अपनी पहली स्पाइसेस की फैक्ट्री खोली और इसका नाम MDH रखा गया। और धीरे-धीरे इनका बिजनेस बढ़ने लगा और 100 से ज़्यादा देशों में इनका बिजनेस स्प्रेड हो गया और MDH वर्ल्ड में नंबर 1 ब्रांड बन गया।
महाशय धर्मपाल जी की आज इंडिया में पंद्रह फैक्ट्रीज है। इन्होंने अपने देश के लिए बहुत कुछ किया है। ये खुद तो नहीं पढ़ पाए, लेकिन गरीब बच्चों के लिए इन्होंने बीस स्कूल बनाई है और इन स्कूलों का नाम भी एम डी एच ही है। और जोधपुर में अपने माता के नाम से गरीबों के लिए माता चनन देवी हॉस्पिटल बनाया है। ऐसे इंसान के लिए तालियाँ तो बनती है भाई लोग। महाशय धर्मपाल जी को 2016 में इंडियन ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला और 2017 में धर्मपाल जी को life time achievement excellence award मिला। 2019 में धर्मपाल जी को इंडिया का third highest civilian award Padmashri मिला और इंडिया के प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी के हाथ से इनको सम्मानित किया गया। तो भाई आज आपने इस वीडियो में देखा कि एक 4th standard school drop out लड़का और टांगे वाला आज साढ़े सात सौ करोड़ का मालिक बन गया है। अगर एक कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं भाई लोग, बस आप अपने इनर वॉइस को पहचानिए और मेहनत कीजिए। आज का ये वीडियो यही एंड करते हैं। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। आगे भी आपके लिए ऐसे इंस्पिरेशनल वीडियोस लाता रहूँगा। तब तक के लिए बाय बाय।